हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना, आप देख रहे हैं REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के सेशन में आपके लिए लाई हूँ कक्षा चार हिंदी व्याकरण का पार्ट नंबर बीस, जिसमें आज हम सभी लोग अविकारी शब्द के संपूर्ण प्रश्न अभ्यास को करेंगे। तो स्टूडेंट, आप सभी अंत तक बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। इस वीडियो के अंत तक आपको इस पाठ से संबंधित संपूर्ण प्रश्न अभ्यास करवाए जाएँगे। तो अभ्यास कार्य इसमें सबसे पहले है बहुविकल्पी प्रश्न। दिए गए विकल्पों को पढ़कर सही विकल्प के सामने सही लगाइए। तो प्रश्न है, निम्नलिखित अव्यय शब्दों में क्रिया विशेषण। इसमें चार ऑप्शन दिए, इसको ऑप्शन को पढ़ लेते हैं। परंतु, लगातार, साथ, वाह। तो इसमें क का जो है सेकंड ऑप्शन सही है, यानी क में का दूसरा सही, इसमें सही का निशान लगाएँगे। ख है विस्मयादि बोधक अव्यय है। ऑप्शन पढ़ते हैं, एवं, वहां, हाय, अंदर। तो ख वाले का सेकंड नहीं, थर्ड ऑप्शन सही है, इसमें तीसरे में सबको सही का निशान लगाना है। ग है संबंध बोधक अव्यय है। ऑप्शन पढ़ते हैं, छी, के पास, सुबह या। तो इसमें ग वाले का सेकंड ऑप्शन सही है, के पास, जो कि संबंध बोधक अव्यय, इस पे सबको सही का निशान लगाना है। अब नेक्स्ट है, इनमें समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है। ऑप्शन पढ़ते हैं, लेकिन, क्योंकि और उफ। तो इन चारों ऑप्शन में समुच्चय बोधक अव्यय नहीं है, उफ, यानी फोर्थ सही है, फोर्थ ऑप्शन सही है। अब अंगा है, अविकारी शब्द प्रकार के होते हैं। तो अविकारी शब्द कितने प्रकार के होते हैं? चार प्रकार के, यानी अंगा का ऑप्शन नंबर वन सही है, इस पे सबको सही का निशान लगाना है। अब नेक्स्ट है, च क्रिया की विशेषता बताने वाले अव्यय को कहते हैं। ऑप्शन पढ़ते हैं, संबंध बोधक, क्रिया विशेषण, विस्मयादि बोधक, समुच्चय बोधक। तो इसमें ऑप्शन नंबर सेकंड सही, यानी क्रिया विशेषण कहते हैं क्रिया की विशेषता बताने वाले अव्यय को, तो च वाले का दूसरा सही है। अब नेक्स्ट है, अति लघुत्तरीय प्रश्न नंबर दो, उचित अव्यय शब्दों से रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो इसमें यहाँ पे ऑप्शन दे रखा है, यहाँ पे हमको फिल करना है। तो शब्द पढ़ते हैं, मेज पुस्तकें रखी है। तो यहाँ पे के ऊपर इसमें फिल करना, तो हमारा सेंटेंस बनेगा मेज के ऊपर पुस्तक रखी है। ख, वह पढ़ने में होशियार है, शरारत भी करता है। तो यहाँ से हम परंतु ऑप्शन यहाँ पे फिल करेंगे, तो यहाँ पे लिखेंगे परंतु। अब हमारा सेंटेंस हुआ, वह पढ़ने में होशियार है परंतु शरारत भी करता है। ग, दो दो चार होते हैं, तो यहाँ से हम ऑप्शन लिख लेंगे और यहाँ फिल करेंगे। अब हमारा सेंटेंस हुआ दो और दो चार होते हैं। घ, वह विद्यालय नहीं आया, उसे बुखार था। तो इसमें से हम क्योंकि ऑप्शन को यहाँ पे फिल करेंगे, तो हमारा सेंटेंस बन जाएगा वह विद्यालय नहीं आया क्योंकि उसे बुखार था। अब नेक्स्ट है इसमें नंबर तीन, उचित विस्मयादि बोधक अव्यय द्वारा रिक्त स्थान भरिए। तो यहाँ पे ये ऑप्शन दे रखा है, तो यहाँ पे हम फिल करेंगे ऑप्शन वाह, हमारा सेंटेंस बनेगा वाह, कितनी स्वच्छता है यहाँ। अब ख है, इसमें से हम अरे ऑप्शन को यहाँ पे फिल करेंगे तो हमारा सेंटेंस बनेगा अरे, ये तुम कैसी बातें कर रहे हो। अब ग ग में से यहाँ से हम उफ ऑप्शन यहाँ पे फिल करेंगे, हमारा सेंटेंस बनेगा उफ, बहुत दर्द हो रहा है। अब घ, इसमें से हाय ऑप्शन को यहाँ पे हम फिल करेंगे तो अब हमारा सेंटेंस बन गया, हाय राम, यह क्या हो गया। अब नेक्स्ट है इसमें शाबाश, इसमें हम फिल करेंगे तो हमारा वाक्य बनेगा, शाबाश, तुमने बहुत अच्छा काम किया है। अब नेक्स्ट है लघु उत्तरीय प्रश्न नंबर चार, वाक्य से अविकारी शब्द छांट कर लिखिए, अविकारी शब्द का भेद भी लिखिए। तो यहाँ पे वाक्य दिया, इस वाक्य में से हमको अविकारी शब्द जो उसको छांट के लिखना है, फिर उसका भेद भी लिखना है। तो पढ़ लेते हैं वाक्य क्या है, राम धीरे धीरे चलता है, तो इसमें धीरे धीरे शब्द अविकारी है और ये क्रिया विशेषण का भेद है। खा है, पिताजी बाहर गए हैं, इस वाक्य में बाहर शब्द अविकारी है और ये संबंध बोधक का भेद है। ग, यदि तुम मेहनत करते तो पास हो जाते, इस वाक्य में यदि शब्द अविकारी है और ये समुच्चय बोधक का भेद है। अब घ है, अनुच्छेद अथवा निबंध में से किसी एक प्रश्न का उत्तर दें, तो इसमें अथवा शब्द जो है अविकारी है और ये समुच्चय बोधक का भेद है। अब नंबर पांच, निम्नलिखित अव्यय शब्दों का प्रयोग करके वाक्य रचना कीजिए। तो यहाँ पे कुछ शब्द दे रखे हैं, इसका हमको वाक्य बनाना है। तो सबसे पहले है इसलिए, इससे हमने वाक्य बनाया, उसे बुखार था इसलिए स्कूल नहीं आया। अब ख है अचानक, इसका हमने वाक्य बनाया, अचानक तेजी से तूफान आ गया। ग है कॉफी, तो काफी से आज काफी ठंडी है, हमने वाक्य बनाया। अब जल्दी शब्द से हमने वाक्य बनाया, घोड़ा जल्दी चलता है। अब अंगा शब्द है आहा, तो यहाँ पे हम सब वाक्य बनाएंगे, आहा आज खेलने में मजा आ गया। तो ये हमारे वाक्य हो गए। अब इसमें आगे है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न नंबर छह, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। का अव्यय किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर होगा ऐसे शब्द जो लिंग, वचन, कारक तथा पुरुष आदि के कारण कभी नहीं बदलते, उन्हें अविकारी या अव्यय कहते हैं। अब दूसरा प्रश्न है, अविकारी शब्द कितने प्रकार के होते हैं? इसका उत्तर होगा अविकारी शब्द चार प्रकार के होते हैं, क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक और विस्मयादि बोधक। अब नेक्स्ट प्रश्न है, क्रिया विशेषण से आप क्या समझते हैं? उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। इसका उत्तर होगा क्रिया की विशेषता बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। उदाहरण, रोहन तेज तेज जा रहा है, पंखा धीरे धीरे चल रहा है। तो ये हो गया इसके एग्जाम्पल सहित प्रश्न का उत्तर। अब इसमें नेक्स्ट है, आओ कुछ करें, वर्ग पहेली। वर्ग पहेली से अव्यय शब्द छांट कर लिखिए। तो यहाँ हमने अव्यय शब्द छांट लिया है, पर्याप्त, अधिक, और, या, तथा। अब नेक्स्ट है उफ, वाह, की, के भीतर, सुबह। स्टूडेंट, इस वीडियो में हमने लेसन नंबर ट्वेंटी के संपूर्ण प्रश्न अभ्यास को कंप्लीट किया। तो आज की वीडियो बस यहीं तक। मिलते हैं हम आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।